बरती महंगाई में अब आम जंता की जेप पर दूद का अतिरिक्त बोच पढ़ने वारा है एक मार्च से इंदौर में दूद के भाव में बढ़ोतरी की जा रही है जिसका सीधा असर आम जंता पर पढ़ेगा हालांकि इसके पीछे दूद विक्रेता संग का कहना है कि गर्मियों में दूद उत्पादन कम होने की कारण हर बार भाव मेवर्थी की जाती है इंदौर दूद उत्पादक संग के मुताबिक गर्मियों में दूद उत्पादन कम हो रहा है और पशू चारा महंगा हो रहा है जिसके कारण अब प्रती फेट किसानों को ज्यादा भुखतान किया जाएगा इन दौर में एक मार्ट से किसानों को 7 रुपए 10 पे से प्रती फेट दूद का भुखतान किया जाएगा जिसके कारण आम जंदा को खुला दूद घर पहुच 50 रुपे प्रती लीटर में पड़ेगा और इसमें देड़ रुपे दूद वित्रक का सेवा शुल्क भी है और दूद उत्पादक संग के मुदावेक पशु चारा 3800 से उपड जा पहुचा है ऐसे में किसानों को अब अत्रिक्त भुक्तान किया जाना जरूरी है और गर्मी के कारण दूद का उत्पादन भी पशुप की जो 10 लीटर दे रहा है वो 8 लीटर, 7 लीटर तक आ जाता है इस कारण थे हमेशा थे है अधी काल से गर्मी के समय में दूद का भाव जो है वो उत्पादन लागत मुल के साब से तैय किया जाता है एक मार्ट जो दूद का भाव है इनदौर के अंदर 50 पे से प्रतिफेट हम किसान को जयादा देंगे अभी तक 6 रुपए 60 पे से प्रतिफेट किति से खरीद रहते हैंगें अब हम 7 रुपए 10 पे से प्रतिफेट के से दूद क्रेट करेंगे मन एक लिटर के पीछे हम तीन रुपए किसान को जादा दे रहे हैं जो प्रे राशी है और यह जो तीन रुपए का फायदा है वो सीधे किसान को देंगे और उबोगता को जो पचास रुपए लिटर के अंदर घर पौश सेवा दी जाएगी जिसमें की डेट रुपए शेवा सुल्क सहीत जो है इंकलूड रहेगा वो साती साथ दुकानों के उपर खुला दूद जो है वो दुकंदार अपने समस्त व्याए और पेकिंग खर्चे स सहीत अपने साब से पेशा लेके वोगताओं को दूद उपलब्त कराएगा अभी दूद के भाव बढ़ाने के पीछे हमारा प्रमुक कारण यह रहा है कि कपाज्या खली है जो अर्तिस सो सवा अर्तिस सो रुपए पोज गई है चापड मेंगा हो गया भूसा मेंगा हो गय है चारे की उपलब्त कम हो गई है तो इस कारण तर दूद की उत्पादन लागत मुल बढ़ी है इसलिए हमने जो यह तय किया है कि किसान को पचास पेसे प्रतिफेट मतलब एक लिटर के पीछे 6 फेट के अंदर जो है हम 3 रुपे बढ़ाएंगे वह साले 5 से 6 फेट का भारत मतरावाला अध्यक्ष इंदोर दूद विक्रियता संग इंदोर खरमत प्रदेश 36 गड़ के लिए इंदोर सेंश्यल मुकाती की रिपोर्ट